हेलो एवरीवन, आज है फिफ्थ जून और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे ITC लिमिटेड के बारे में। दो सौ बहत्तर रुपए के आसपास शेयर ट्रेड कर रहा है। ITC में देखा जाए तो मार्केट जब भयंकर तरीके से टूट रहा था, ऐसे में ITC के शेयर में गिरावट नहीं थी और अभी भी नहीं है उतनी ज़्यादा। वीडियो में डिस्कस करेंगे कि ITC में खरीदारी के मौके हैं कि नहीं और जिन लोगों ने खरीदारी करके रखी है उनको क्या करना चाहिए। वीडियो को शुरू करूँ उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो ITC देखा जाए तो दो सौ बहत्तर रुपये का ये शेयर है और पिछले एक महीने की बात करें तो चार परसेंट का ग्रोथ है, चार परसेंट का। टूट के हालांकि गया जरूर था ढाई सौ रुपये के करीब, लेकिन दोबारा तेजी बनी है। देखो पहले क्या था कि ITC जब भी ढाई सौ रुपये के आसपास गया था एक रेजिस्टेंस बन रहा था और वहां से गिरावट हमें देखने को मिलती थी, लेकिन अब वो सपोर्ट बन चुका है। अब जब भी ढाई सौ रुपये के आसपास ITC गया है दोबारा तेजी आती है और दोबारा शेयर ऊपर की तरफ भागना शुरू कर देता है। और इवन पिछले एक साल में अट्ठाईस परसेंट से भी ज़्यादा का ग्रोथ ITC ने दिखाया हुआ है। पाँच साल की बात करें तब दस से ग्यारह परसेंट की गिरावट ज़रूर है। कोविड के वक्त अगर आप देखो तो ये टूट के बिखरा ज़रूर था, लेकिन उसके बाद अगर आप देखें तो बढ़िया तेज़ी है। बीच में डेफिनेटली काफ़ी लोगों को परेशान किया था इसने, जब तेज़ी ही नहीं आ रही थी, मार्केट का जोकर तक इसको कहा गया था, लेकिन जब रफ्तार पकड़ना शुरू किया तो आप सब देख सकते हैं कि कितनी अच्छी तरीके से तेज़ी देखने को मिली है। देखो ITC को डेफिनेटली वक्त लगता है, कुछ रेंज में अगर वो फंसता है तो लंबे समय तक ये वही ट्रेड करता रहता है, लेकिन अगर आप लॉन्ग टर्म का ग्राफ देखोगे तो एक चीज़ क्लियर है कि ऊपर की तरफ जा रहा है इसका ग्राफ और आगे भी और ऊपर की तरफ ही जाता नजर आएगा। ITC के बारे में अगर आप देखो तो ये इनकी वेबसाइट्स है। कंपनी की अगर हम बात करें तो कंपनी के भैया कई सारे प्रोडक्ट हैं जो काफ़ी ज़्यादा कंज्यूम किए जाते हैं। ITC का डेफिनेटली एक जो सबसे बड़ा रेवेन्यू है वो इनके सिगरेट और टोबैको वाले प्रोडक्ट से ही आता है, लेकिन उसके अलावा ITC ने भैया पिछले कुछ सालों में एफएमसीजी में, होटल्स में, paper board and speciality packaging, agri और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के बिजनेस भी इसी के अंदर इंक्लूडेड है। यहाँ पर आप इनके बड़े बड़े एफएमसीजी प्रोडक्ट देखो तो भैया आशीर्वाद बहुत बड़ा ब्रांड बन चुका है। सनफिस्ट की अगर आप बात करो, बिंगो चिप्स वगैरह की अगर आप बात करो, किचन ऑफ इंडिया की बात करो, सनफिस्ट यीपी नूडल्स वगैरह की बात करो, बी नेचुरल जूस हर मॉल्स में आपको मिल जाते हैं अभी के वक्त में। मिंटो, कैंडीमैन, जेलीमैन, ये छोटी छोटी चीज़ें हैं। और Fable chocolate definitely luxury chocolate है अभी भी ये। सनबीन भी आपको देखने को मिल जाता है। ITC मास्टर शेफ में अगर आप देखो तो कई सारी चीज़ें कंपनी लॉन्च कर रही है यहाँ पर, और आने वाले दौर में डेफिनेटली ये भी एक अच्छे प्रोडक्ट के तौर पर उभर कर आ सकता है। चाहे भैया कुकिंग पास्ता की हम बात करें या एप्पल एंड सिनामिन्स की बात करें या और भी कई सारी प्रोडक्ट की अगर हम बात करें, यहाँ पर फार्म लैंड डेफिनेटली आपको जो फ्रोज़न वेजिटेबल्स है वो यहाँ पर मिल जाते हैं। फ्रेश पोटेटोस और फ्रोजन वेजिटेबल्स जो है, बीन्स की बात करो, स्वीट कॉर्न की बात करो, मिक्स वेज की बात करो, बेबी पोटेटोज की बात करो या फ्रेंच फ्राई पोटेटो की बात करो, तो ये फ्रोज़न चीज़ें मिल जाती है। और अब धीरे धीरे देखो इनकी रीच डेफिनेटली आपको गाँव में देखने को नहीं मिलेगा फार्म लैंड इतना ज़्यादा, लेकिन अगर आप किसी मॉल्स में चले जाओगे, डी मार्ट में चले जाओगे, बिग बास बिग बाज़ार में चले जाओगे या फिर रिलायंस फ्रेश में चले जाओगे तो वहाँ पर आपको ये सब देखने को मिल जाएगा। सनराइज प्योर भैया मसाले वकी भैया सौ साल पुरानी है, जिसको इन्होंने खरीदा हुआ था ITC ने, और ये भी भैया आने वाले दौर में अच्छा खासा इनको बेनिफिट दे सकता है। उसके अलावा कई सारी और भी प्रोडक्ट है यहाँ पर जो कामकाज अच्छी ही कर ही रही है। फियामा हो, विवेल हो, एंगेज हो, ड्रीम फ्लावर हो, सुपीरिया हो, ये चीज़ें हैं, छोटी मोटी चीज़ें हैं। नीम वॉश भैया कोविड तक लोग इस्तेमाल करते थे, अब कोई इसका इस्तेमाल नहीं कर रहा है। बहुत ही रेयर केस में शायद कोई अभी भी नीम वॉश का इस्तेमाल कर रहा होगा। सेवलन डेफिनेटली बहुत बड़ी प्रोडक्ट है इनकी और ये भी एक अच्छा परफॉर्मेंस है यहाँ पर। क्लासमेट भैया देखो अभी क्या था कि स्कूल कॉलेजेस वगैरह बंद थे, लेकिन अब सब कुछ खुलना शुरू हो चुका है, तो ये जो बिक्री है इन नोटबुक्स की वो आपको बढ़ती हुई नज़र आ सकती है आने वाले दिनों में। पेपर क्राफ्ट की बात करें, मंगलदूत की बात करें, होम लाइट्स की बात करें, अगरबत्ती वगैरह, डेफिनेटली कंपनी अच्छा खासा परफॉर्मेंस तो कर ही रही है यहाँ पर। ITC को लेकर अगर हम देखें तो कंपनी लार्ज कैप है, तीन लाख छत्तीस हज़ार करोड़ से भी ज़्यादा का इसका मार्केट कैप है और वॉल्यूम भी बहुत अच्छा है, एक करोड़ पच्चीस लाख तक का वॉल्यूम से बहुत बड़ी क्वांटिटी में शेयर अभी इसके ट्रेड हो रहे हो। कंपनी के अगर आप देखो भैया सेलिंग भी बढ़िया है, प्रॉफिट भी बढ़िया है। चार हज़ार एक सौ पचानवे करोड़ का मुनाफा कंपनी ने पिछले क्वार्टर में कमाया था और सोलह हज़ार पाँच सौ करोड़ से भी ज़्यादा का इनका रेवेन्यू था। तो कंपनी के सेलिंग शानदार है, कंपनी के प्रॉफिट भी शानदार है, कंपनी डिविडेंड भी बहुत अच्छा पे करे, वो भी हम डिस्कस करेंगे यहाँ पर। ITC को लेकर अगर आप देखो तो के आर चौकसी की खरीदारी करने की सलाह है, ब्रोकरेज फर्म है और 325 का टारगेट है। प्रभुदास लीलाधर खरीदारी की सलाह है, 305 का टारगेट है। आईसीआईसीआई डायरेक्ट खरीदारी की सलाह है, 310 का टारगेट है। और 100% लोग according to money control user यहाँ पर खरीदारी करने की सलाह देते हुए नजर भी आ रहे हैं। कंपनी के रेवेन्यू अगर आप देखो किस किस रफ्तार से बढ़े हैं और वो अभी बढ़ते ही रहेंगे। आप देख सकते हैं कि कंपनी पिछले तीन सालों से, मतलब फाइनेंशियल ईयर 29, 2020 और 2021 में इनके जो रेवेन्यू थे वो ऑलमोस्ट सेम ही थे, 49,000 करोड़ के आसपास थे, 50,000 करोड़ से भी कम थे। लेकिन अगले ही क्वार्टर में 2022 जो कोविड वाला क्वार्टर था, इसमें 65,000 करोड़ से भी ज़्यादा का कंपनी का रेवेन्यू है और ये बढ़ेगा। रीज़न है कि कंपनी ने पिछले एक दो सालों में कई सारी नई प्रोडक्ट लॉन्च करी है और वो प्रोडक्ट अच्छा खासा परफॉर्मेंस दिखाई भी है। सनरिच जैसी ब्रांड को इन्होंने अक्वायर किया, जो मसाले की ब्रांड है उसको अक्वायर किया है। कई सारी प्रोडक्ट इन्होंने बढ़ाई है, जो अगर आप किसी मॉल में चले जाओ आपको पता चलेगा कि भैया कितनी हद तक ITC की प्रोडक्ट आपको देखने को मिलती है। तो ITC की रीच बहुत ज़्यादा बढ़ी है, कंजम्पशन भी बहुत ज़्यादा बढ़ा है। हालांकि प्रॉफिट अगर हम देखें तो 2020 में जितना प्रॉफिट था पंद्रह पचासी करोड़ उसके आसपास ही है, 15,500 करोड़ के आसपास है, लेकिन पिछले साल के मुकाबले बेहतर प्रॉफिट मैं मानता हूँ ये कि अच्छे प्रॉफिट्स इस कंपनी ने दिखाए हैं। दूसरी ओर अगर आप देखो तो ITC देखो शेयर में तेजी के साथ तो ग्रोथ देखने को मिलेगा ही, लेकिन साथ ही साथ डिविडेंड में भाई साहब दो बार पेश कर चुका है ये डिविडेंड। आप देखो यहाँ पर पाँच रुपये पच्चीस पैसे फरवरी में, मई में छः रुपये पच्चीस पैसे, तो ऑलरेडी कंपनी अगर आप देखो तो ग्यारह रुपये पचास पैसे का डिविडेंड पे कर चुकी है। इससे पहले पिछले साल दस रुपये पचहत्तर पैसे का डिविडेंड था, उससे पहले 2020 में दस रुपये पंद्रह पैसे का डिविडेंड था। तो पिछले तीन सालों में ही अगर हम देखें, सिर्फ तीन सालों की ही मैं बात कर रहा हूँ, तीन सालों में ही देखें तो कंपनी का डिविडेंड तैंतीस रुपए के आसपास हो गया, बत्तीस से तैंतीस रुपए का डिविडेंड। तो देखो ITC मेरे पोर्टफोलियो में पिछले चार पाँच सालों से है और कोविड के वक्त मैंने डेफिनेटली और क्वांटिटी खरीदी थी और अभी भी मैं इसको अपने पोर्टफोलियो में रख रहा हूँ लॉन्ग टर्म के लिए। मैं शॉर्ट टर्म का गेम कभी भी नहीं खेलूंगा। मैं ये मान के चल रहा हूँ कि मैं तब तक इसको अपने पोर्टफोलियो में रखूंगा जब तक इनके बिजनेस डिवाइड नहीं हो जाते, डीमर्ज नहीं हो जाते, तब तक डिविडेंड भी बेहतरीन मिलता रहेगा यहाँ पर। और शेयर प्राइस में तेज़ी है क्योंकि देखो कंपनी की प्रोडक्ट इतनी सारी है, कंपनी का मार्केट इत-, इतना बड़ा है, हर जगह पे कंपनी के प्रोडक्ट की सेलिंग हो रही है और ये बहुत बड़ी बात है। ऑनलाइन के साथ साथ ऑफलाइन में भी इनकी प्रेजेंस शानदार तरीके से बढ़ रही है, तो ये एक अच्छी बात है यहाँ पर। और खरीदारी करने का सही मौका भी कुछ शेयर ओवरबोट जोन में नहीं है, कोई भी रेड फ्लैग नजर नहीं आ रहा है। 22 का पी है और 82% एनालिस्ट कहते हैं खरीदारी करो यहाँ पर। लॉन्ग टर्म में पैसा बनाया है यहाँ पर। और होल्डिंग्स की अगर हम बात करने जाए, शेयर होल्डिंग्स की बात करें तो 10.09% की होल्डिंग म्यूचुअल फंड के पास है, 32.68 डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन, 11.99 एफ आई के पास है और रिटेल और अदर पार्टीज को मिलाकर 45.24% के आसपास की होल्डिंग देखने को मिल रही है। उसमें भी जो कोर रिटेलर्स है उनके पास सिर्फ 12% की ही होल्डिंग, मतलब आप और हमारे पास सिर्फ 12% की ही होल्डिंग है। ज़्यादातर होल्डिंग बड़े बड़े फंड हाउसेस ही लेकर बैठे हुए हैं यहाँ पर। ITC देखो मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि अभी के अभी जाके खरीद लो, लेकिन मैं ये ज़रूर कहूँगा कि अगर करेक्शन आता है यहाँ से थोड़ा बहुत भी ये करेक्ट होता है तो नीचे की तरफ खरीदारी के मौके बनेंगे, खास करके जब ये ढाई सौ रुपये के आसपास मिल रहा हो तब तो इसको नहीं छोड़ना चाहिए, क्योंकि अब ढाई सौ का जो, जो लेवल है वो रेजिस्टेंस नहीं सपोर्ट बन चुका है। तो वहाँ पर अगर पहुँचता है उसके आसपास भी देखने को मिलता है तो खरीदारी के मौके वहाँ पर बन सकते हैं। लेकिन साथ में एक शर्त ये भी है कि आप में पेशेंस होना चाहिए, ठीक है, पेशेंस होना चाहिए। जैसे कि मेरी जो एवरेज बाइंग है ITC की वो दो सौ रुपये से भी कम की है, ठीक है, और शेयर प्राइस अभी 272 का है, तो डेफिनेटली ग्रोथ तो है, लेकिन साथ ही साथ पिछले तीन सालों में मुझे ITC से 32 से 33 रुपए तक का डिविडेंड मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ तीन सालों में। अगर आप देखो तो बीस, इक्कीस और बाईस, अभी बाईस भी बाकी है, ठीक है, अभी बाईस भी बाकी है, शायद थोड़ा और दूसरी तीसरी बार भी डिविडेंड अनाउंस कर सकता है ये, तो वो चीज़ भी यहाँ पर है। तो ग्रोथ तो यहाँ पर देखने को मिलेगी, लेकिन वो ज़्यादातर देखने को मिलेगी डिविडेंड के थ्रू। शेयर प्राइस अगर थोड़ी बहुत बढ़ेगी तो थोड़ा बहुत कंट्रोल में भी आएगी, तो अगर ये तेज़ी आई है तो अभी थोड़ी बहुत आपको गिरावट भी फ्यूचर में देखने को मिल सकती है, और यहाँ पर थोड़ी से हल्का सा करेक्शन भी आप थोड़ा बहुत एक्सपेक्ट कर सकते हो आने वाले दिनों में। लेकिन नीचे के लेवल पर खरीदारी के मौके बनेंगे, और जब कंपनी के बिजनेस अलग-अलग होंगे, डीमर्ज होंगे बिजनेस, चाहे वो होटल बिजनेस की बात करें, चाहे वो एफएमसीजी की बात करें, चाहे वो आईटी बिजनेस की बात करें, जब ये अलग होंगे तो आपको उनके भी एक्स्ट्रा शेयर्स मिलेंगे। और यहाँ पर और कह सकते हैं कि वैल्यू अनलॉकिंग वाला जब फेज शुरू होगा तो ये बहुत बेहतरीन वाला फेज होगा। तो अभी के लिए यही कहूँगा, ITC को लेकर खरीदारी करी है, बने रहिए। फ्रेश बाइंग की जहाँ तक बात है, दो सौ पचास रुपये के आसपास मिलता है, खरीदारी के मौके हैं। वीडियो को यहीं पे एंड करूँगा, पसंद आए हो तो लाइक और शेयर करें। चैनल पर अगर पहली बार है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, और ITC के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हैं। Thank you.